फेलो प्रेंट् HOL ओछ यदय वीडियो बात करने वाले। कि आखिए इंड़क्तर क्या होता है। कि कैसे हम आखिशन क्या होता है। जाएब बात करते हैं कि आखिए इंड़क्तर क्या होता है। यहां definition देखेंगे inductor का तो यह definition लिखें हैं कि an inductor is a passive electronic component that stored magnetic energy energy in the form of electromagnetic field when electric current flow through it क्या होता है inductor यह आपका है passive component हम आपको पहले ही बताये थे कि passive device क्या होता है passive component क्या होता है तो वहां आप लोगों को example बताये थे कि inductor capacitor और resistor जो होता है यह आपका passive component होता है तो inductor क्या है एक आपका passive component है जो magnetic field में क्या होता है energy को store करता है किसके फोर में electromagnetic field में जब energy electric current को क्या करते हैं supply देते हैं कि अब देखिए इसे और हम दूसरे नाम से भी जानते हैं चौक रियक्टर और क्वाइल अब देखेंगे कि यह इंड़क्टेंस क्या होती है यहां निशन देखेंगे तो लिखेंगे दटेंदेंसी ओप एलेक्टिकल कंड़क्टर टू अपोज चेंज इन दा एलेक्टिक क्रेंट फ्रेंट फ्रेंट क्या होता है आपका मेंटिक फिल्ड डेवलप होता है और जब यह मेंटिक फिल्ड डेवलप होता है क्या होता है कि यह जो है कंड़क्टर और अलक्टिक क्रेंट को अपोज करने का करम करता है तो से क्या बोलेंगे लिखेंद यहां दूसरा भी डिपनीसन आप देख सकते हैं मैथमेटिकल तोर पर आपका एक डिपनीशन और द έχει उपान डिटी यह आपका क्या क्या है रिट ऑप चंज ओप करेंट इसका जो रिसियो जो होता है क्या बोलते हैं इंडक्तेन्स और इसका यूनीट जो ता है अप लोग यूंग अभित 1 avent यूनीट जो लिखे है है कि मैंनेटिक इनरजी को बैसी ऑपका मैंनेसे टेड़ कर सकते हैं कि यह रिएसियो होता है मैंनेतिक फलक्स इसे यह फाय लिखिए यह अग्नेस्ट ए 我們 के लिख्स मैंनेटिक फ्लक्स और जो ग्राइब यह और चोड़ा यह रेशियो होता है उससे क्या है कि तो एक रेश्यू है में किप्समा 1 यू चुटा कि इंडवाय में कितना हम में के इनरेजी को एन सपाथ कर सकते हैं यहाँ से कालेंगे लोग जानते हैं कि क्या होता है वेवर यह डव लिखें यह वेबर है और करेंट का युनिट क्या होता धैं मिया तब्जेष लेकिन एसा यूचिवThey होता है एशा का यूज हम कहां कहां करते हैं देखें यहां फंसन लिखें हैं इंडक्टर का कि इंडक्टर का यूज होता है हम कहां कहां करते हैं तो पहला जो आप लोग देखेंगे तो तो कंट्रोल स्चिमिनल को कंट्रोल करने के लिए मानिंग कि हाइफ प्रिक्क्न करना होगा तो कैसे चर्फ करें गールई तो उसमें क्या हता है आपका इंडक्टर यूज करते हैं जो क्या करता है सिगनल को कंट्रोल करता है लग नेक्स ट्पाल्ण एनरजी-डिपिंटर का यूज कर सकतون है निकिए फैनल को रह Partners निक्लेड़ लगा रहा जासे काल क्या होता है कि मुंद वड़ा एència कमद लगे लाइटिंग के लिए लिए पर कड़े से का सिस्टम बनते हैं उसमें क्या होता है कि आप का ये इन्डक्टर होता है जैसे हम एनिकि लेते हैं दो किया हुआ रहता है जब रहता है जब तक अप elan का इंड़क्टर नहीं रहता वर्क नहीं करेगा क्योंकि हम जानते हैं कि फर्म भी आपका युज वर्क होता है कि इस तरह से जो आपका ट्रावर्मर्भी जो बनी रहता थे यह और यापको कोईल देख रहे हैं यह क्या आपका यह अब आपका sensor sensor में वे आपका क्या रहता है आपका इंड़क्टर यूज क्या रहता है बहुत सारे ऐसे डिवाइस आ गए हैं सेंसर टैप जैसे आप माले की ड्राइस इंसर जो होता है मतला आपका जो हाथ को सुखाने के लिए पानी सुखाने के लिए जो करते हैं मसीन से उसमें क्या रहता है आपका इंड करने के लिए ंदक्टर लगा हुआ रहता है ओधन अब फिल्टर यह फिल्टर क्या होता है जैसे गौण लोग जानते हैं कि इनडक्टर जो क्या करता है आपको तो AC से DC में कनवर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं कि इंडक्टर का भी यूज करते हैं आप लोग आगे जाकर जो फटर समिस्टर में जाकर पर एंगे LC filter यह क्या है कि इंडक्टर और capacitor मिल करके आपको क्या करता है यह फिल्टर करने का काम करता है अब है की इंडिकेट कर देता है कि रिले आपको प्रोटेक्ट करने का भी काम करता है तो यह है आपका फंसन ओप इंडक्टर आपकर यूज है अब हम इसका सेंबल शुटके है सेंबोल बताते हैं और इसका गराफ किस टाइप का उता है वह हम देखेंगे तो उस case में उसका graph की step का हो देखिए why जिस समय में क्या होता है आपका इंडक्टर चाहिम आपका डिस्चार्ज चार्जिंग के case में या चाहिम देखिए यंशकन के kısm कि सिंदेखिद के weं इस तरह का graph बनता है और आपका यह जो ए चाहिंग जब आपका इंड़क्टर जब चार्ज होगा तो उस केस में जो है उसका गराफ इस टैप का बनेगा आप लोग पूछ सकते हैं कि इसका गराफ पी ऐसा और इसका गराफ ऐसा क्यों दिदिगे आप लोग के डिपलोमा के लेवल पर कितना ही काफी है क्योंकि जब इसका हम क्या होता है यूनिट कैसे निकलता है और इसका जो हैं सेव और घ्राफ कैसा कैसा होता है आप लोग यहां पर लोग याद रखेंगे तो आप लोग नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक्स के साथ तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और अपने दोस्तों को को शेयर कर देंगे ताकि उन लोग के पास भी जितने भी वीडियों बना रहे हैं उसका कंटेंट उन लोग के पास भी एविलेबल हो जाए तो चले में आप लोग को नेक्स वीडियों देंगे थैंक्यू